नमस्कार आप देख रहे हैं BRG News बड़ोदा में कोरोना वाइरस से पहली मौत का मामला सामने आया है 52 वर्षिय कोरोना संक्रमित पुरुष की आध सुबे तड़के सायाजी अस्पताल के आइसोलेशन वाड में मौत हो गई थी सायाजी अस्पताल प्रसाशन ने उनकी अंतीम क्रिया भी सुब तड़के ही कर दी पर जो लोग अंतीम क्रिया के लिए आये थे उन्होंने जो एंटी इंफेक्शन कीट जो पहनी थी उसे वहीं खुले में फैक दिया ये तस्वीरे बड़ी गंभीर लापरवाही बया करती है सयाजी अस्पताल प्रसाशन की कोरोना संक्रमन से जहां जिला प्रसाशन के साथ केंद्र और राज्य सरकारे नागरिकों को बचाने की कोशिश कर रही है तब ये तस्वीरे संक्रमन को बढ़ाने का खत्रा बया करत ये खबर हम इसलिए बताते हैं कि आईसोलेशन वार्ड में से कोरोना से संक्रमित कोई भी चीज सही तरीके से या फिर ऐसा कहें कि मेडिकली उसका सही तरीके से नाश होना जरूरी है जिससे संक्रमन का खत्रा ना बढ़े एसी ही ताजातरीन खबरों से अपडेट रहने हैं आप हमें यूट्यूब, फेस्बूप, इंस्टाग्राम और ट्वीटर पे सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो करना ना भूलें